नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. Uttarakhand के स्वास्थ्य विभाग ने दो आदेश किए एक साथ और दोनों आदेश हैं कॉन्ट्रडिक्टरी यानी विवादास्पद। एक अधिकारी जेसी पांडे हैं जो कि रिटायर हुए, उनकी संस्तुति की है सचिवालय ने या कहें कि शासन ने कि इन्हें वापस रीअपॉइंट किया जाए। जेसी पांडे साहब आईईसी यानी प्रचार प्रसार का जो विभाग होता है उस विभाग में कार्यरत थे। रिटायर होने के बाद उनकी पुनर्नियुक्ति के लिए शासन ने सिफारिश की। सिफारिश आई डीजी हेल्थ शैलजा भट्ट के पास। शैलजा भट्ट ने उनकी सिफारिश की है एनएचएम के एमडी को कि वो जेसी पांडे को अपने यहां रीअपॉइंट कर दें, जो भी नियम कायदा होता है। विवाद यहां पर नहीं है, विवाद यहां पर है कि जिस अधिकारी की नियुक्ति के लिए शासन ने संस्तुति की, जिस अधिकारी की नियुक्ति के लिए डीजी हेल्थ ने एनएचएम के महानिदेशक एमडी को चिट्ठी लिखी है, उसी जेसी पांडे के जांच के आदेश भी शैलजा भट्ट जो डीजी हेल्थ है उन्होंने किए हैं। दोनों चिट्ठियां आपके सामने हैं जो बताती हैं कि एक अधिकारी के रीअपॉइंटमेंट की कार्रवाई तो गतिमान है, साथ-साथ उसकी जांच भी चल रही है। बड़ा सवाल यहां पर यह है कि जिस अधिकारी की जांच चल रही हो उस अधिकारी की संस्तुति किन लोगों ने की है कि उन्हें फिर से नियुक्ति दे दी जाए, और नियुक्ति देने वाले अधिकारी अब कैसे नियुक्ति देंगे ये देखना बहुत महत्वपूर्ण है। इस बीच कांग्रेस ने भी ये आवाज उठाई है कि जहां सरकार खर्चों में कटौती की बात करती है वहां पर अपने ही चहेतों को एडजस्ट करने का खेल भी जारी है। करण माहरा ने इसे एक मुद्दा बताए जाने की कोशिश की है कि जो अधिकारी रिटायर हो गया है उसकी पुनर्नियुक्ति की आवश्यकता क्या है। अगर कोई व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण बड़े पद पर होता है और उसके बिना उस विभाग का काम नहीं चल सकता, वहां पर तो बात समझ में आती है, लेकिन प्रचार प्रसार जैसे विभाग में क्यों रीअपॉइंटमेंट किया जा रहा है, इसका जवाब तलाशने की कोशिश हमने भी की है। अब देखना यह है कि कैसे आईईसी अधिकारी के पद पर जेसी पांडे की दोबारा से नियुक्ति होती है, जबकि उनकी जांच की फाइल भी गतिमान है। साथियों, हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हम इजाजत दीजिए। नमस्कार।